नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एचएससी की तरफ से पब्लिक नोटिस रिलीज कर दिया गया है। सीटी 2022 के रिगार्डिंग ये रहने वाला है। वही 5 और 6 तारीख को आप लोगों का एग्जाम है और अब की बार ये ऑफिशियली आ चुका है, ठीक है। हालांकि इस नोटिस के बारे में आप लोगों को ज़्यादा कुछ नहीं बताने वाला क्योंकि मैंने ये नोटिस अपने ग्रुप के अंदर सभी में डाल दिया, आप लोगों ने देख भी लिया होगा, ठीक है। अब जो आप लोगों के डाउट आ रहे हैं, मैसेज आ रहे हैं मेरे पास कि अब हम स्टडी कैसे करें, ये एग्जाम क्वालिफाई हो जाए, थोड़ा सा हम लोग उस चीज़ पे फोकस करेंगे ताकि आप लोगों की थोड़ी बहुत जो हेल्प है वो मैं कर सकूँ यहाँ पे, ठीक है। अब इस कंडीशन में दो टाइप के कैंडिडेट हैं। एक तो वो कैंडिडेट है जो रेगुलर 2-3 महीने से पढ़ता आ रहा है, ठीक है, तो उसको कोई ज़्यादा इश्यू नहीं होने वाला है। उनको सिर्फ क्या करना है, कोई भी मॉक टेस्ट या प्रैक्टिस सेट लगा सकता है अब जितने दिन बचे हुए हैं उनके अंदर, ठीक है। जो भी जिससे ऐप से आप लगाना चाहो ऑनलाइन लगा सकते हो, या फिर कोई जैसे डेढ़ सौ दो सौ रुपये की बहुत सारे मॉक टेस्ट प्रैक्टिस सेट वगैरह बुक आ रही हैं, कोई भी आप ले आओ, ठीक है, वो आप करो, ठीक है। उनको सिर्फ यही है प्रैक्टिस करनी है, या फिर जो अपन आपने लोगों ने जो पढ़ा है, उस जो स्टडी मटेरियल पढ़ा है उसको रिवीजन करना है, ठीक है। ये दो चीज़ें आप लोगों को करनी है इनके लिए। अब जो दूसरे टाइप के कैंडिडेट हैं जिन्होंने अब तक कुछ नहीं पढ़ा, ठीक है, तो वो क्या करें, उनका एक यही सॉल्यूशन है, ज़्यादा कुछ नहीं करना आप लोगों को, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा के चक्कर में आप कम के लिए भी बिल्कुल वो हो जाओगे, ठीक है। तो सिर्फ आप लोगों को हरियाणा जीके पे फोकस करना है, ठीक है। इसके साथ साथ कोई भी एक और सब्जेक्ट उठा लो, जैसे हिंदी उठा सकते हो आप लोग, कंप्यूटर उठा सकते हो, ठीक है, जो आपको अच्छा लगे, रीजनिंग उठा सकते हो, इंग्लिश उठा सकते हो, जो आपको आसान लगे, सही लगे, इस टाइप का एक सब्जेक्ट और उठा सकते हो आप हरियाणा जीके के साथ साथ। तो दो सब्जेक्ट की आप प्रिपरेशन करो, ठीक है। हरियाणा जीके में भी और कंप्यूटर में भी, जैसे मान के चलो कंप्यूटर कर रहे हो आप, हरि-, हरियाणा जीके कर रहे हो, तो इसके भी सिर्फ आप लोगों को जो एमसीक्यू हैं प्रीवियस पेपर के, वो ही आप लोगों को करनी है, ठीक है। तो ये दो चीज आप लोग कर सकते हो। स्ट-, जो वीडियो कोर्सेज है इससे थोड़ा बचो, यूट्यूब पे जो वीडियो करवाई जाती है उससे बचो, ठीक है। प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन हैं, चाहे वो हरियाणा जीके हो, कंप्यूटर हो, या फिर अगर आपकी एबिलिटी थोड़ी ज़्यादा करने की है तो आप लोग कंप्लीट पेपर कोई भी उठा लो, प्रीवियस वाला, प्रीवियस ईयर वाली कोई भी बुक उठा के वो कंप्लीट पेपर भी कर लो, ठीक है। 10 से 15 पेपर आप लोग कर लोगे तो भी बेनिफिट है। अगर हरियाणा और हरियाणा जीके और कंप्यूटर दो ही कर रहे हो तो कम से कम 40 से 50 पेपर आप लोग जरूर करें, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप लोग इस चीज पे फोकस कर सकते हैं।
अगर आप लोग हरियाणा जी के जो प्रीवियस ईयर के पेपर कौन सी बुक करें तो कोई भी बुक ले लो, क्योंकि क्वेश्चन तो सभी में सेम आने हैं। और फिर भी मैं बताना चाहूँगा कि हरियाणा जी की जो बयालीस सौ क्वेश्चन के आसपास कोई येलो कलर के अंदर बुक आ रखी है अपना हरियाणा नाम से, ठीक है, वो भी आप लोग कर सकते हो, ठीक है। या फिर धुरीना की जो प्रदीप सर की बुक है वो भी आप लोग कर सकते हो, हालांकि उसमें क्वेश्चन कम है। मैं यही कहूँगा कि जो एमसीक्यू है उस पर ज़्यादा फोकस आप लोग करो हरियाणा जीके के अंदर, ठीक है। तो ये सब चीज़ें, बाकी जो Telegram Group है अपना Haryana Nursing Students नाम से, वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक भी मिल जाएगा, वहां पर भी क्वेश्चन वगैरह हैं जो मिल जाएंगे आप लोगों को। प्रीवियस ईयर जितने भी, मतलब एक पीडीएफ है, बहुत बड़ी पीडीएफ है, पचास साठ एमबी की है, बहुत सारे पेपर हैं उसके अंदर, अस्सी नब्बे के आसपास पेपर हैं, ठीक है। तो वो भी आप लोग कर सकते हो, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, वीडियो को लाइक करना न भूले, ग्रुप से जरूर जुड़ जाएं, ठीक है। बाकी और भी कोई क्वेरी रहती है तो मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे आप लोग मैसेज कर सकते हैं। एग्जाम के अंदर सिर्फ आप लोगों को क्वालिफाई ही करना है, ठीक है। क्वालिफाई के लिए जनरल कैटेगरी के लिए पचास नंबर लेके आने जरूरी हैं। जितने भी रिजर्व कैटेगरी हैं, E W S, B C A, B C B, S C, इनके लिए चालीस नंबर लेके आने हैं, ठीक है। और ये नंबर भी आप लोगों को अगर सोशियो इकोनॉमिक के नंबर मिल रहे हैं तो उनको ऐड करके लेके आने हैं, ठीक है। क्वालिफाई ही आप लोगों को करना है। हालांकि केस भी हुआ है और आज उसके ऊपर हियरिंग थी, तो उसके अंदर यही डिसीजन निकल के आया है कि जब तक नेक्स्ट हियरिंग नहीं हो जाती तब तक जो इसका नेचर क्वालिफाई ही रहेगा। अगर उससे पहले कोई भी एग्जाम आ जाता है या वैकेंसी निकाल देते हैं तो सभी को एग्जाम दिलाएंगे जो क्वालिफाई करेंगे। हालांकि मैं तो ये बोलता हूं जो भी नर्सिंग और जो पैरामेडिकल वाले कैंडिडेट हैं, चाहे वो फोर टाइम वाला डिसीजन रहे या ना रहे, आप तो क्वालिफाई कर जाओ तो भी आप एलिजिबल हो, कोई इश्यू नहीं है। कन्फर्म आप लोगों के जो दूसरी वैकेंसी है उसके अंदर नंबर आ जाएगा। सिर्फ क्वालिफाई पे फोकस करो, ज़्यादा करने के चक्कर में कम वाला इग्नोर मत कर देना आप लोग, ठीक है। तो थोड़ा सा यही है कि जिन्होंने जो पढ़ा है उसको रिवीजन करो, मॉक टेस्ट लगाओ, प्रैक्टिस सेट लगाओ। जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा वो प्रीवियस ईयर के जो पेपर हैं उनको अटेम्प्ट करो, ठीक है। हरियाणा जीके और कंप्यूटर हिंदी इन सब्जेक्टों पे आप लोग अच्छे से पकड़ बना सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।